अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आप लोगों के? यूएचएस की बीडीएस की लिस्ट चेक करने हम जा रहे हैं। अपडेटेड मेरिट लिस्ट जहां पर अपलोडेड है, आप लोगों ने करना है सिंपली यहाँ पर क्लिक, तो आप लोगों के पास आ जाएगी इस तरह की लिस्ट। तो आप लोगों ने यहाँ से अपनी जो है बीडीएस की कॉलेज वाइज लिस्ट चेक कर लेनी है और यहाँ पर आपकी एमबीबीएस की लिस्ट दी गई है। एमबीबीएस की लिस्ट के ऊपर पूरी वीडियो मैं बना चुका हूँ, इंस्ट्रक्शंस भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। जो स्टूडेंट बीडीएस की मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट हुए हैं उन स्टूडेंट्स ने 25 जनवरी तक अपनी फीस जो है वो सबमिट करवा देनी है कॉलेजेस के अंदर जाकर, सिवाय अज़रा नाहीद मेडिकल कॉलेजेस के। इसके अलावा अज़रा नाहीद मेडिकल कॉलेजेस के लिए यहाँ पर भी जो है वो इंस्ट्रक्शंस दी हुई है, आप लोगों ने इन इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लेना है, या मेरी जो पिछली वीडियो है एमबीबीएस वाली उसको आप लोग देख लें, वहां पर आपको डिटेल मिल जाएगी। तो अब हम चलते हैं अपनी मेरिट लिस्ट की तरफ कि मेरिट क्या होने वाला है तीसरी मेरिट लिस्ट के अंदर। तो कॉलेज वाइज हम देखेंगे और एंड के ऊपर याद रखिएगा मैं आपको बताऊंगा कि अगली लिस्ट में डेंटल सेक्शन का मेरिट क्या होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डेंटल सेक्शन के मेडिकल कॉलेज लाहौर की। तो यहाँ पर जो है सैंतालीस स्टूडेंट जो है वो सिलेक्ट हो चुके हैं, तीन स्टूडेंट दूसरे मेडिकल कॉलेजेस से जो है वो अपग्रेड होकर आई है। शरीफ मेडिकल कॉलेज है ये, फोर्टी फोर थर्टी नाइन इसका closing rank रहा, हाईएस्ट एग्रीगेट है इसका मेडिकल डेंटल कॉलेजेस में seventy eight point eight zero four five percent इसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहा। अख्तर सईद का डेंटल कॉलेज हम चेक करते हैं तो बारह स्टूडेंट जहां पर अपनी फीस सबमिट करा चुके हैं, स्टे कर चुके हैं, थर्टी फाइव स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड हुए हैं और टू स्टूडेंट जो है वो दूसरे कॉलेजेस से अपग्रेड होकर आई हैं। उसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहा सिक्सटी नाइन डबल फाइव और क्लोजिंग एग्रीगेट है seventy three point one three percent. F M H का डेंटल कॉलेज हम देखते हैं तो सिक्सटी फोर स्टूडेंट जहां पर अपने सीट कंफर्म कर चुके हैं, स्टे ले चुके हैं, एक स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आया है, नौ स्टूडेंट जो है वो दूसरे कॉलेजेस से अपग्रेड होकर यहाँ पर आए हैं। closing rank रहता है सेवन जीरो टू नाइन का, क्लोजिंग एग्रीगेट रहता है seventy two point nine five percent. University college of medicine dentistry Lahore का पंद्रह स्टूडेंट यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं, फिफ्टी नाइन स्टूडेंट जो है वो वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आई है, एक स्टूडेंट जो है वो दूसरे कॉलेज से अपग्रेड हुआ है। सेवेंटी टू फोर्टी फाइव इसका closing rank रहा, एग्रीगेट रहता है seventy two point four two seven three percent. और यहाँ पर आपको बात बताता चलता हूँ, जो भी स्टूडेंट जिनके सामने वेटिंग लिखा हुआ है इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि वो फीस सबमिट नहीं करवाएंगे। जिन भी स्टूडेंट्स के सामने वेटिंग लिखा हुआ होगा इसका मतलब है वो उसका सक्सेसफुली एडमिशन हो चुका है, वो जाकर अपनी फीस सबमिट करवाए पच्चीस जनवरी से पहले पहले। तैंतीस स्टूडेंट जो है वो सिलेक्ट किए गए हैं, उन्होंने स्टे किया है वतीम मेडिकल कॉलेज में, सात स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड हुए, दस स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड होकर आए हैं। क्लोजिंग एग्रीगेट जहां रहता है seventy two point two four percent.
मार्गला इंस्टीट्यूट रावलपिंडी में है, पचपन स्टूडेंट्स जहां पर अपने स्टे कंफर्म कर चुके हैं, बारह स्टूडेंट जो है वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड हुए हैं, सात स्टूडेंट जहां पर दूसरे कॉलेज से अपग्रेड होकर आए। closing rank जहां पर रहता है 7536, एग्रीगेट की बात करें तो 71.63%। डेंटल सेक्शन है लाहौर मेडिकल डेंटल कॉलेज लाहौर का, फोर्टी फाइव स्टूडेंट जहां पर अपना स्टे कंफर्म कर चुके हैं, तेईस स्टूडेंट जो है वो वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आए हैं, छह स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड हुए। Double seven sixty one closing rank रहा, seventy one point zero one eight two percent closing aggregate इसका रहा। आ, इस्लाम मेडिकल कॉलेज सियालकोट के अंदर इकतीस स्टूडेंट दूसरे कॉलेजेस जो अपने यहाँ पर स्टे मुकम्मल कर चुके हैं, अपना एडमिशन कंफर्म कर चुके हैं। बारह स्टूडेंट जो है वो दूसरे कॉलेजेस से अपग्रेड होकर आई है, सात स्टूडेंट बारह स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आए हैं, सात स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड होकर आए। Seventy eight zero two closing rank रहता है, seventy point nine zero nine one percent closing aggregate रहा। एम एस सीना मेडिकल कॉलेज या डेंटल कॉलेज, आठ स्टूडेंट ने सिर्फ जहां पर अपना एडमिशन अभी तक कंफर्म किया है, छत्तीस स्टूडेंट जो है वो वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आई है, छह स्टूडेंट जो है अभी भी अपग्रेडेशन के प्रोसेस में है। Seventy eight seven triple eight इसका closing rank रहता है, सेवेंटी पॉइंट सिक्स फोर इसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहा। अजरा नहीद मेडिकल कॉलेज, एक बार फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ ये कंट्रोवर्शियल मेडिकल कॉलेज है। अगर आपका अजरा नहीद मेडिकल कॉलेज आपसे ज्वाइनिंग नहीं लेता तो आप लोग यूएचएस से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आठ स्टूडेंट यहाँ पर सिलेक्ट हुए, 42 स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड हो चुके हैं, आठ स्टूडेंट यहाँ पर अपना स्टे कर चुके हैं। और इसी तरह अपग्रेडेड जो हुए हैं वो कोई भी स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड नहीं हुआ। आठ हजार पचास इसका closing rank रहता है, सत्तर इशारिया जीरो नौ इसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहा। इसी तरह Rashid Latif dental college, Rashid Latif dental college में ग्यारह स्टूडेंट अपना सिर्फ एडमिशन कंफर्म कर चुके हैं, सिक्सटी टू स्टूडेंट जो है वो अपग्रेड हुए हैं वेटिंग लिस्ट से, एक स्टूडेंट जो है वो दूसरे कॉलेज से अपग्रेड होकर आया है। एट जीरो सिक्स फोर इसका closing rank रहता है, seventy point zero five percent इसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहा। हमारे पास अगला मेडिकल कॉलेज आ जाएगा, डेंटल कॉलेज जो है वो आ जाता है बख्तावर अमीन का। बख्तावर अमीन मेडिकल कॉलेज की बात करते हैं तो पंद्रह स्टूडेंट यहाँ पर सिर्फ सिलेक्ट हुए हैं, सिक्सटी स्टूडेंट जो है वो अभी भी वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आए हैं, कोई भी स्टूडेंट जो है वो अपग्रेड नहीं हुआ बख्तावर अमीन के अंदर। closing rank हमें नहीं मालूम हो रहा क्योंकि एग्रीगेट sixty nine point six zero percent rank है। और इसी तरह dental college Niazi medical college Sargodha की बात करते हैं तो तेईस स्टूडेंट अपना एडमिशन कंफर्म कर चुके हैं, तेईस स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट के अंदर है और तीन स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड हुए। closing rank जो रहता है एटी टू जीरो वन रहता है इसका और sixty nine point four five percent इसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहा है। डेंटल सेक्शन है university medical dental college Faisalabad का, अठारह स्टूडेंट अपना एडमिशन कंफर्म कर चुके हैं, स्टे कर चुके हैं, बत्तीस स्टूडेंट जो है वो अपग्रेड होते हैं वेटिंग लिस्ट से, एक भी स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड होकर नहीं आया। closing एग्रीगेट रहता है sixty nine point four one 82%। और डेंटल सेक्शन ही है मुल्तान मेडिकल डेंटल कॉलेज एमएमडीसी का, 33 स्टूडेंट जो है वो अपग्रेड होकर आते हैं वेटिंग लिस्ट से। 16 स्टूडेंट यहाँ पर अपना एडमिशन कंफर्म कर चुके हैं, एक स्टूडेंट दूसरे कॉलेज से अपग्रेड होकर आया है। 69.3955% क्लोजिंग एग्रीगेट रहा। फरियाल डेंटल कॉलेज शेखुपुरा में है, आमना इनायत मेडिकल कॉलेज का ही ये कॉलेज है। आमना इनायत मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस होती है, फरियाल में बीडीएस होती है। 44 स्टूडेंट्स यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं, 6 स्टूडेंट जो है वो वेटिंग लिस्ट से आ रहे हैं और क्लोजिंग एग्रीगेट रहता है 69.268%। और इसी तरह शाहिदा इस्लाम डेंटल कॉलेज 6 स्टूडेंट सेलेक्ट हो चुके हैं, 69 स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट से आ रहे हैं और 82 85 इसका closing rank रहा, 69.0683% इसका क्लोजिंग एग्रीगेट रहता है। तो इसी तरह मैं यहाँ पर फरियाल को एक दफ़ा फिर चेक करना चाहूँगा क्योंकि मुझे लगता है यहाँ पर ज़रूर कोई मिस्टेक हुई है मुझसे, तो मैं फरियाल का जो है वो रैंक दोबारा से चेक करता हूँ फरियाल मेडिकल कॉलेज के अंदर कि वहाँ पर इतने स्टूडेंट एडमिशन नहीं ले सकते, 6 स्टूडेंट ने सिर्फ एडमिशन लिया। सॉरी मैंने यहाँ पर गलत लिख दिया था, 44 स्टूडेंट्स जो है फरियाल के अंदर नहीं बल्कि सिर्फ 6 स्टूडेंट्स जो है उन्होंने एडमिशन लिया और 44 स्टूडेंट्स जो है वो वेटिंग लिस्ट से अपग्रेड होकर आए। तो इसी तरह हम देखते हैं हमारे पास जो इस वक्त closing rank आता है शाहिदा इस्लाम है आखिरी कॉलेज, तो हमने देखा इसका closing rank है हमारे पास 82 85%। जिस तरह मैंने लास्ट भी आपको बताया था कि एक्सपेक्टेड यही है कि बीडीएस में तो 70% से नीचे जाता हूँ, मुझे, मुझे मेरिट नजर आ रहा था, मगर एमबीबीएस में मुझे नहीं नजर आता कि 70% से मेरिट नीचे जाता तीसरी लिस्ट के अंदर। तो फोर्थ लिस्ट में भी मुझे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि एमबीबीएस का जो मेरिट है वो 70.5 से नीचे जाए या 70.2 तक रहने के ज्यादातर चांसेस हैं। अभी 69 वाले जो है वो एमबीबीएस में सेलेक्ट नहीं होंगे। इसी तरह बीडीएस के अंदर जो है वो मेरिट अभी भी मजीद डाउन जाएगा, क्योंकि अगर हम इसको समराइज करते हैं तो हम यहाँ पर देखेंगे कि टोटल अगर हम इसकी सीट्स निकालते हैं तो वो हमारे पास बन जाती हैं 1019। तो इस वक्त आप लोग देख भी सकते हैं स्क्रीन के ऊपर कि 1019 इसकी टोटल सीट्स हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो स्टूडेंट सेलेक्ट किए गए हैं वो है यहाँ पर जिन्होंने अब तक एडमिशन ले लिया है, जो सिलेक्ट हो चुके हैं, मुकम्मल स्टे कर लिया है, वो 451 है। मतलब ये तो एमबीबीएस में भी अपग्रेड होंगे नहीं। 56 स्टूडेंट जो है वो अभी भी अपग्रेडेशन के प्रोसेस में घूम रहे हैं, या तो डेंटल कॉलेज में अपग्रेड होंगे या हो सकता है कि ये 56 स्टूडेंट भी जो है अपग्रेड होकर एमबीबीएस के कॉलेजेस में चले जाए। और अगर हम वेटिंग की बात करते हैं, जो नए आने वाले स्टूडेंट्स हैं जो पहली मरतबा फीस सबमिट करवाएंगे उनकी तादाद है यहाँ पर 512। और हम कह सकते हैं कि इस वक्त 1019 टोटल सीट्स में से 1000 टोटल सीट्स में से 507 स्टूडेंट अपना एडमिशन जो है वो बीडीएस के कॉलेजेस में सबमिट करा चुके हैं और 512 स्टूडेंट्स जो है वो अभी भी वेटिंग लिस्ट से में है पड़े। तो इन 512 में से कितने लोग फीस सबमिट करवाते हैं यहाँ पर, क्योंकि हो सकता है कि 69, 68 वाले को जो है वो दूसरे प्रोविंस लाइक, अ, सिंध में उनको एमबीबीएस में एडमिशन मिल रहा होगा तो वो यहाँ पर बीडीएस करने को प्रेफर नहीं करेंगे। इसलिए हम कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में हमें नजर आएगा 68% से भी मेरिट जो है वो डाउन जा सकता है बीडीएस के अंदर। स्पेशली एमबीबीएस में लिस्ट में जो है वो उनका यही है कि 70% तक ही मेरिट रहेगा 4th merit list में। 4th merit list expected यही है कि 26 को लगा दी जाएगी। ओके बच्चों, रखिएगा अपना ख्याल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज।